तो दोस्तों, आज हम देखेंगे डायरी के पन्नी का दूसरा भाद भारतिये लोगों को स्वतंतरता की तलब थी, वे स्वचंद घूमना चाहते थे हमारे देश ते मिल रहा धन की सरकार के लिए सर्वो प्रिय था जानकी देवी, मदालसा, आदी ने भी जुलूस में भाग लिया शुभास चंद्रबोस के जुलूस की तयारी पूनो दास को दी गई थी उतनी मात्रा में पुलिस मौजूद नहीं थी, तो भारतिये लोगों को लगा कि पुलिस उन्हें रोक नहीं सकती लेकिन ऐसा नहीं हुआ, दो तर्फी सुचनाय निकल चुकी थी, एक अंग्रेजी सरकार की और से, दूसरी भारतिये लोगों की और से शुभाश बाबुक को उसी स्थान पर रोक दिया गया, पर भीड को नहीं रोक पाए देखना सके ऐसी स्थिती में शिटी चटर जी का फटा हुआ सिर मिला बड़े-बड़े नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया, बिना गुनहा के 105 स्थियों को गिरफ्तार किया गया तस्वीरों के मार्ध्यम से देश भर में जागुकता पहलाई जा रही थी बंगाल के लोगों में आजादी के लिए कुछ भी नहीं कर रहे थे ऐसा उन पर कलंग सा जो आज मिट गया था हजारों मीलों का सफ़र एक कदम से ही शुवू होता है कोई परिवर्दन के लिए हमें दूसरों का इंतजार नहीं करना चाहिए हमें स्वयम ही वो कदम उठा लेना चाहिए सईयुक्त वाक्यों में दो वाक्यों को स्वतंत्र होते है मिश्र में एक वाक्य मुख्य होता है ततो दूसरा उस पर निर्भत अब हम देखेंगे बिहारी के दोहे बिहारी की रसिक्ता लोगों की जीवन शेली में थी बिहारी की एक ही रचना है सत्साई बिहारी ज्यादा तर सुन्दर्ता प्रधान दोहे लिखते थे सत्साई में साथ सो दोहों का संकलन है अपने जीवन में उन्होंने हर तरह के सुख को प्राप्त किया है जिसकी जब किसी बर्तन को मांजा जाये तो वह चमकने लगता है उसी तरह कवी युगक युगतियों के हुनर को निहाते हैं बिहारी के दोहे दिखने में छोटे हैं परन्तु हमारे हिर्दय में बड़े बड़े सवाल खड़े कर देते हैं